Hello everyone, NK education channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम आपको पहले भी बता रहे थे, N I O S D D El Ed degree धारक जो टीचर्स हैं, जो कि B P S C T R E one और B P S C T R E two में ज्वाइनिंग लेटर ले चुके हैं, उन पर कोई भी कैसी भी आपत्ति नहीं आएगी। प्रॉब्लम उनकी है जो आगे आने वाली भर्तियाँ हैं उनमें, और उनकी लड़ाई आपको लड़नी पड़ेगी, क्योंकि उसमें जब ये चीज़ कही गई थी, उसकी मान्यता के रिगार्डिंग जब भी बातें हुई थी, तो आपको आश्वस्त किया गया था। तो ये लड़ाई आपको लड़नी है। बाकी जो बात रही कि बी ए जिन्होंने एन आई ओ एस से D A D El Ed degree प्राप्त की थी और जिन्होंने B P S C T R E one में ज्वाइनिंग ले ली है और ज्वाइनिंग के बाद उन्होंने अपना योगदान विद्यालय में भी दे दिया है, उन पर कोई आंच नहीं आने वाली। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि एजुकेटर ऑफ बिहार के हमने एक्स पर ये आपको दिखा रहे हैं कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय के जजमेंट के आने से पहले ही नियुक्ति पत्र बांटा जा चुका था। आप यहाँ पर लॉजिकल बात देखिएगा, टेक्निकल, इसलिए B P S C T R E one में ज्वाइन करने वाले N I O S D El Ed डिग्रीधारी शिक्षक सुरक्षित हैं। और ये किसने कहा है? ए सी एस के के पाठक ने। यानी ये जो अपर सचिव हैं हमारे ए सी एस के के पाठक का ये बयान है। तो ये आप इसको समझ सकते हो कि ये कितना ऑथेंटिक है कि जो शिक्षक इस चीज़ में परेशान थे, जिन्होंने एन आई ओ एस से डी एल एड किया था, वो पिछले कुछ समय से काफ़ी परेशान थे कि उनके साथ क्या होगा। लेकिन आपको हम एक बात बता दें, एक नियम होता है कि जब कोई जजमेंट आता है, उस जजमेंट से पहले जो प्रक्रिया पूर्ण हो जाती है, आप समझिएगा पूर्ण हो जाती है, उस पर कभी कोई आंच नहीं आती। और यहाँ पर आपकी पूरी प्रक्रिया पूर्ण होकर आप योगदान भी दे चुके हैं, तो आपकी जॉब सेफ है और ये हंड्रेड वन परसेंट सेफ है, इस पर कोई आंच नहीं है। जिन्होंने ज्वाइनिंग लेटर लेकर ज्वाइन कर लिया है, क्योंकि जजमेंट से पहले का आपका यह नियुक्ति पत्र जो है वो बांटे जा चुके थे और यही बात अब के के पाठक जी ने भी कह दी है, तो वो और पुख्ता हो गई है। तो हम सभी की तरफ से आप सबको बहुत बहुत बधाई है कि आप अब इस चीज़ से बिल्कुल टेंशन फ्री रहें, इसमें किसी प्रकार की आपको कोई टेंशन नहीं है। बात रही अब आगामी आने वाली जो भर्तियां हैं, जैसे कि K V S P R T का है, उसमें अभी उस पर रोक लगा दी गई है, उसका क्या होगा। एक एन सी टी ई का लेटर है और माननीय जो हमारे मुख्यमंत्री वो रहे थे, सॉरी मंत्री रहे थे डॉक्टर रमेश पोखरियाल, उन सभी ने एक लेटर के माध्यम से रिक्वेस्ट किया है, उसका भी वीडियो मैंने बनाया हुआ है, वो आप देख सकते हैं। एक रास्ता है वो N I O S D El Ed students के लिए एक रास्ता है, आपके पास एक अभी क्लू है जिसके सहारे आप चलकर अपनी ये लड़ाई लड़ सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर उसको प्रकाशन में लाने में कुछ विलंब हुआ था, जिसकी वजह से ये सारा मैटर हुआ है। तो आप इस चीज़ के लिए आप अपनी लड़ाई लड़ें और बाकी जो कि B P S C T R E one में ज्वाइन कर चुके हैं वो सेफ़ हैं और सेफ़ ही रहेंगे। अपने मन से ये बात बिल्कुल निकाल दें, ऐसा कुछ नहीं होगा। और हाँ, प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और वीडियो को लाइक ज़्यादा करना, क्योंकि जब आप लाइक करते हैं तो हमें मोटिवेशन मिलता है और हम अपना अगला वीडियो और अच्छे और बेहतर तरीके से बना सकते हैं। तो इसमें अब आप बीपीएससी का जो एग्ज़ाम टीआरई टू होने वाला है, जिसमें तो मोस्टली जितनी वैकेंसीज जितनी आनी थी और सप्लीमेंट्री रिजल्ट आना था, अगर उसका भी आपको जानकारी लेनी है तो उसकी भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, वो भी आप देख सकते हैं। एक बार और सभी बीपीएससी टीआरई वन में ज्वाइन कर चुके सभी शिक्षक को हमारी तरफ से बहुत बहुत बधाइयाँ हैं और हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अब आप चिंता मुक्त होकर एंजॉय से अपनी जॉब करिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए thank you and thanks for watching.